मैं तुमसे यह कहता हूँ, खजाने में पैसे डालने वालों में से इस विधवा ने सबसे अधिक डाला है, क्योंकि सबने अपनी समृद्धि से कुछ डाला, परंतु इसने तंगी में रहते हुए भी जीविका के लिए अपने पास जो कुछ था वह सब दे डाला। संत मार्कुस का सुसमाचार अध्याय बारह, पद संख्याएँ तिरालीस और चौवालीस। आज का शुभ संदेश। हे प्रभु, तू अनादि अनंत महान ईश्वर है। हे प्रभु, तू अनादि अनंत महान ईश्वर है। क्रिस्त में मेरे प्यारे विश्वासियों, आज का पहले पाठ में जो तोबित ग्रंथ से लिया गया है, हमें यह संदेश मिलता है कि हम ईश्वर के प्रति उनके सभी सत्कर्मों, अच्छे कर्मों के लिए और उपकारों के लिए जो भी प्रभु हमारे वोर करते हैं, हमें उनके आदर में धन्यवाद और स्तुतिगान करना चाहिए। क्योंकि जब ईश्वर हमें सब कुछ देता है, तोबित कहता है हम ईश्वर के उन सब कार्यों को प्रकट करने के लिए संकोच नहीं करना चाहिए। जी हाँ, मुझे प्रभु ने क्या-क्या नहीं दिया। यदि हम एक किताब लेकर या पन्ना लेकर कलम से लिखने लगेंगे, ईश्वर ने मुझे क्या किया है, शायद यह हम लोगों के पास समय होगा लिखने के लिए। प्रतिदिन प्रतिक्षण प्रभु हमें कुछ न कुछ सत्कार्य देता है, अच्छे कर्मों से भर देता है। इसलिए नबी तोबित हम सबों से आग्रह करते हैं, हम उनके प्रति कृतज्ञ बने रहें। कभी भी ठोसना नहीं ईश्वर को, ईश्वर के खिलाफ शब्द नहीं उठाना, बल्कि उनकी महिमा, उनकी स्तुति गान में हम उनकी सत्कार्यों को याद करने के लिए वो बुलावा देते हैं।
सुसमाचार में देखिएगा, उस विधवा की कृतज्ञता को या हृदय की उदारता को प्रभु प्रशंसा करते हैं। एक गरीब इंसान जो कुछ है सब कुछ दे देता है, क्योंकि धनी लोग प्रभु कहते हैं जिसमें था उसमें से कुछ अंश देते हैं। मेरे विश्वासियों, प्रभु ने मुझे इतना दिया है, मैं प्रत्युत्तर में प्रभु को क्या देता हूं? प्रभु पैसा नहीं चाहते हैं, बल्कि हमारे समय। प्रभु हमारा समय चाहते हैं। मैं दिन में कितने बार या कितना समय प्रभु को दे सकता हूं, वो समय किस प्रकार देता हूं? नाम मात्र के लिए मिस्सा बलिदान में हम भाग लेते हैं हर इतवार को, क्या वो एक घंटा डेढ़ घंटा भरपूर रीति से प्रभु को समर्पित है? यह प्रश्न आज हमें पूछना है, क्योंकि प्रभु स्वयं कहते हैं विधवा ने महान कार्य किया है। कभी कभी हमारे पास समय नहीं होता है, लेकिन उस समय से भी यदि हम कुछ समय प्रभु को देते हैं, उससे बड़ा तोहफा प्रभु के लिए नहीं होगा। आइए मेरे विश्वासियों, उस विधवा के समय समान हम भी कुछ समय प्रभु को देने के लिए कोशिश करें। वो समय जो आपको कीमती है, वो समय जो आपके लिए केवल था, जो समय केवल आप उनको देना चाहते हैं जो आपके बहुत करीब है, वो है ईश्वर। इसके लिए प्रार्थना करें। आमीन।